दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Chandra Kumar Singh and welcome back to my channel. दोस्तों क्या आपको पता है WhatsApp पर डिलीट कर दिया मैसेज को हम पढ़ सकते हैं या देख सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। WhatsApp पर डिलीट कर दिया गया मैसेज को हम पढ़ सकते हैं या देख सकते हैं। तो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि WhatsApp पर डिलीट कर दिया गया मैसेज को हम कैसे पढ़ सकते हैं या देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले प्ले स्टोर पर जाए और सर्च बटन पे क्लिक करके नोटिस ऐप टाइप करें। तो ये आ गई है। अब देखिए दोस्तों, ये बेल आइकॉन देखने को मिलेगा आपको, तो इसे इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद इसे ओपन करें और ये परमिशन को अलाउ कर दे और सेटिंग सेक्शन में इस नोटिस ऐप को एनेबल कर दे। इसको फाइल्स एंड मीडिया में एक्सेस करने के लिए अलाउ कर दे। अब इसमें लिखा है स्टेटस बार पे ये सिलेक्टेड ऐप का नोटिफिकेशन ब्लॉक कर दिया जाएगा। तो नेक्स्ट पे दबाए और यहाँ ऑल ऐप को एनेबल करके फिर डिसेबल कर देना है ताकि सब एप्लीकेशन डिसेबल हो जाए, क्योंकि हम नहीं चाहते कि ये ऐप इन सभी का इनकमिंग नोटिफिकेशन को ब्लॉक कर दे। और ये इनकमिंग नोटिफिकेशन का read and receive setting complete हो चुकी है। अब देखिए दोस्तों, फॉर एग्जांपल मैं इस डिवाइस में WhatsApp मैसेज सेंड करता हूँ तो ये मैसेज आ चुकी है। अब यही मैसेज को मैं डिलीट कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, इसमें लिखा है दिस मैसेज वाज डिलीटेड। उसी डिलीटेड मैसेज को देखने के लिए नोटिस ऐप पर जाए और क्लिक करें और यहाँ WhatsApp सेक्शन पे जाए तो जो मैसेज ऑलरेडी डिलीट कर चुके हैं वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो दोस्तों देखिए ये कितना बढ़िया ऐप है। तो WhatsApp में अगर किसी का मैसेज को हम पढ़ लेते हैं तो ये ब्लू टिक मार्क बन जाता है, और अगर नहीं देखते हैं तो ऐसे ही दो टिक मार्क दिखाते हैं, मतलब ये मैसेज ऑलरेडी पहुंच चुके हैं लेकिन नहीं देखा है। तो इसमें अगर कोई बंदा आपको मैसेज करे और आप नहीं चाहते उसको पता चले कि आपने पढ़ लिया है, तो इस ऐप पे जाके यह क्लिक करें और देखें, तो उस बंदा को ब्लू टिक नहीं दिखने को मिलेगा।
फाइनली अगर आप किसी डिलीटेड मैसेज को सेव करना चाहते हैं तो इसी एसएमएस पे होल्ड करें और ऊपर एक डाउनलोड का आइकॉन देखने को मिलेगा, तो यहाँ क्लिक करें और सेव टू ड्राइव पे जाके इसको सेव कर सकते हैं। दूसरा तरीका भी है सेव करने के लिए, तो यहाँ क्लिक करें और एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक करें और यहाँ सेव टू ड्राइव क्लिक करके इसे सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों, whatsapp पर किसी भी ग्रुप या पर्सनल चैट पर मैसेज ड्रॉप करने से पहले कई बार सोचें, क्योंकि किसे क्या पता कौन कैसा ट्रिक यूज़ कर रहा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और हाँ, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज के लिए वीडियो इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।